नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का एक बार पुनः स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube platform पर। सभी विद्यार्थियों को संध्या कंप्यूटर की ओर से सबसे पहले तो गुड मॉर्निंग। आप सभी को याद रखना है कि अभी फ्रेंड्स मात्र कुछ ही टाइम के बाद में, मेरे फ्रेंड्स चार से पाँच फ्रेंड्स आवर्स के बाद में आपके हाथों में पेपर होगा। तो मेरे फ्रेंड्स इस मक्खन वाली दमदार क्लास के अंदर आप सभी का एक बार पुनः स्वागत करते हैं। और फ्रेंड्स जो पहला वीडियो फ्रेंड्स हमने किया था फ्रेंड्स कुछ क्वेश्चंस के साथ में महामैराथन फर्स्ट के रूप में फ्रेंड्स जो शाम को हमने क्लास ली थी, और फ्रेंड्स उसका पार्ट टू, उसका मेरे फ्रेंड्स पार्ट टू फ्रेंड्स अभी आपके समक्ष ये आ रहा है। तो सभी स्टूडेंट जल्दी जल्दी एग्जाम से पहले इन क्वेश्चन को जल्दी जल्दी रिपीट करेंगे। मैं भी मेरे फ्रेंड्स से स्पीड ज़्यादा रखूंगा क्योंकि इस महामैराथन क्लास के माध्यम से वो सभी क्वेश्चन बताने हैं जो आपको एग्जाम में आज हूबहू देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स बढ़ेंगे पहले क्वेश्चन की और बिना देर किए हुए आप सभी को याद रखना है क्वेश्चन की जो भी फ्रेंड्स आने की श्रृंखला आपकी स्क्रीन के सामने है। मेरे फ्रेंड्स आप साथ साथ में कमेंट करें या ना करें, अभी तो फ्रेंड्स आपको सीधा याद रखना है क्योंकि एग्जाम में फ्रेंड्स अभी आ, मात्र फ्रेंड्स दिन में समय नहीं है, अभी तो घंटों में समय बचा है। तो आपको याद रखना है कि आप समय रहते फ्रेंड्स इन सभी क्वेश्चन को याद कर ले। निम्न में से कौन सा असली सुरक्षा और प्राइवेसी रिस्क का उदाहरण नहीं है? यहाँ पे नहीं है पूछा तो देखिए फ्रेंड्स वायरस होता है, स्पैम होता है, आइडेंटिटी होता है, लेकिन हैकर्स होता है ना, ये असली और प्राइवेसी रिस्क का उदाहरण नहीं है। ये क्वेश्चन आप एज इट इज फ्रेंड्स देख लीजिए, ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में आज दिख सकता है श्योर फ्रेंड्स। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, क्वेश्चन नंबर टू आपकी स्क्रीन के सामने है। भारतीय आईटी अधिनियम 2000 नियम किस क्षेत्र को नियंत्रित करने के लिए तैयार किए गए हैं? महामैराथन टू है फ्रेंड्स ये क्लास। आप सभी को याद रखना है कि महामैराथन टू के अंदर जो पीछे फ्रेंड्स जो क्वेश्चन हम रखे थे महामैराथन फर्स्ट के अंदर, जो भी हमने इवनिंग में क्लास ली थी कल, तो उसके बाद में फ्रेंड्स अभी मॉर्निंग में मैंने आपको बोला था कि आपके लिए महामैराथन पार्ट टू लाऊंगा, जिसके अंदर सभी फ्रेंड्स बुक का निचोड़ कह सकते हैं। इससे बाहर तो फ्रेंड्स कुछ आने वाला है ही नहीं। आप सभी को याद रखना है कि साइबर सुरक्षा अधिनियम 2000 है ना, वो किसके संबंधित है? तो सूचना प्रौद्योगिकी हो जाएगा, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ऑप्शन सी। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, मैं जल्दी फ्रेंड्स से क्वेश्चन करूंगा क्योंकि फ्रेंड्स आपके सामने अभी टाइम ज़्यादा नहीं है, मैं ज़्यादा आपका टाइम मैं आप पे नहीं लूंगा, मात्र फ्रेंड्स कुछ ही टाइम में आपको पूरा पूरा फ्रेंड्स ये क्वेश्चन जल्दी जल्दी बताने की कोशिश करूंगा। निम्न में से कौन सा मेलिंग शिष्टाचार के रूप में माना जाता है? मेलिंग शिष्टाचार के रूप में क्या माना जाता है? ऑल ऐप्स का अति प्रयोग नहीं, उच्च प्राथमिकता का अति प्रयोग नहीं, रिप्लाई ऑल का अति प्रयोग फ्रेंड्स ये नहीं होगा। सभी फ्रेंड्स आप याद रखना, ये क्वेश्चन बुक के पीछे भी दिया हुआ तो आप याद रख लेना। संक्षिप्त और उचित विषय करेंगे, क्या करेंगे? संक्षिप्त और उचित विषय, ये इसका क्या हो जाएगा, एक मेलिंग शिष्टाचार के रूप में माना जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, कंप्यूटर स्रोत कोड, कंप्यूटर स्रोत कोड के साथ छेड़छाड़ करना किस प्रकार की धारा है? कंप्यूटर स्रोत कोड के साथ छेड़छाड़ करना मेरे फ्रेंड्स आपको याद रखना है कि 65 हो जाएगा, कंप्यूटर स्रोत कोड के साथ छेड़छाड़ 65 हो जाएगा। फ्रेंड्स कंप्यूटर हैकिंग और अपराध के रूप में 66 को मानेंगे। कम इलेक्ट्रॉनिक अभिलेखों में अश्लील रूप से जानकारी छापना और फ्रेंड्स इलेक्ट्रॉनिक अभिलेखों के साथ में छेड़छाड़, वो 43 हो जाएगा। ये सभी इसी तरह से आप याद रखेंगे। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, भारत में साइबर अपराध और इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स से संबंधित कानून है। मेरे फ्रेंड्स आपको याद रखना है, भारत में साइबर अपराध और इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स से संबंधित कानून कौन सा हो जाएगा, तो IT act 2000 हो जाएगा। मेरे फ्रेंड्स सभी स्टूडेंट को संध्या कंप्यूटर की ओर से फ्रेंड्स सभी को बेस्ट ऑफ लक। आप सभी का एग्जाम फ्रेंड्स निश्चित ही आप निश्चिंत रहिए, बहुत ही अच्छा होगा। अगर फ्रेंड्स आपने इस चैनल के माध्यम से अगर स्टडी की है तो फ्रेंड्स आप घबराइए मत, आपका पेपर श्योर फ्रेंड्स अच्छा ही निकलेगा। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, अंतर्राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा मानदंड है। अंतर्राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा मानदंड कौन सा हो जाएगा, तो I S I S O सत्ताईस हजार एक कर लेना। I S O सत्ताईस हजार एक यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी पे लिखा हुआ ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की और हमलावर संक्रमित विज्ञापनों को अपलोड करके किस प्रकार का हमला करता है। संक्रमित विज्ञापन को अपलोड करके, विज्ञापन को अपलोड करने की बात हो रही तो वो किसके बारे में कर रहा है, मेलवर्टाइजिंग के बारे में बात कर रहा है। किसके बारे में, मेलवर्टाइजिंग के बारे में बात कर रहा है। ऑप्शन सी इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर। ये सभी क्वेश्चन फ्रेंड्स आप रट लीजिए, आप एक फ्रेंड्स अपनी आंखों से इस इनको फ्रेंड्स एक बार देख लीजिए। क्वेश्चन आपके एग्जाम में आज हो देखने को मिल सकते हैं। वो सभी क्वेश्चन मैंने आज से आज इस क्लास के अंदर मैंने समाहित किए हैं। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, question number eight, denial of services computer में करता है। मेरे फ्रेंड्स आपको याद रखना डिनाइल ऑफ सर्विसेज कंप्यूटर में क्या करता है, तो आपको याद रखना है एक ऐसा साइबर खतरे का प्रकार है जो कंप्यूटर को ओवरलोड करता है। ये ओवरलोड करने की जब बात होती है तो आप याद रखना ये बात कर रहा है डिनाइल ऑफ सर्विसेज के बारे में। मैं ज़्यादा फ्रेंड्स आपकी कमेंट की और ध्यान ना देके फ्रेंड्स आप सभी को याद रखना है, मैं मेरा भी उद्देश्य फ्रेंड्स ये नहीं है कि आपकी कमेंट्स आप सभी को मेरा या फ्रेंड्स मेरा भी मेन फोकस ये है कि आप सभी के एग्जाम के लिए फ्रेंड्स विशेष ध्यान इस क्लास की ओर आकर्षित करना और फ्रेंड्स इन क्वेश्चंस को फ्रेंड्स आपको दिखाना है जो आपके एग्जाम में ये बिल्कुल फ्रेंड्स कई बार बने हुए और अब की बार फ्रेंड्स हंड्रेड परसेंट बनने की पूरी पूरी संभावना कह सकते हैं। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है। आज फ्रेंड्स इस क्लास को आप छोड़ना मत फ्रेंड्स, इस क्लास को फ्रेंड्स एक बार अवश्य देख, देखते हुए जाना। ये क्लास आपके लिए हूबहू फ्रेंड्स रामबाण की तरह काम करेगी। तो निम्न में से किस प्रकार के साइबर अटैक के द्वारा आपको चाही चाही गई वेबसाइट की जगह अन्य वेबसाइट पर ले जाता है। देखिए चाही गई वेबसाइट के जगह पे अन्य जगह पे लेके जाने की बात हो रही है ना, तो ये तो कर रहा है डीएनएस पॉइजनिंग हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डीएनएस पॉइजनिंग हो जाएगा। डीएनएस डीएनएस पॉइजनिंग की बात कर रहा है ये फ्रेंड्स आप सभी को याद रखना है। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, निम्न में से कौन सा मेलवेयर का उदाहरण नहीं है। आपको याद रखना निम्न में से कौन सा मेलवेयर का उदाहरण नहीं है पूछा गया तो आपको याद रखना ट्रोजन हॉर्स तो होता है, स्पाईवेयर होता है, वायरस भी होता है, लेकिन एंटीवायरस तो साइबर सुरक्षा का प्रकार है, बाकी तीनों ऊपर वाले साइबर खतरे के प्रकार होता है, इसलिए मेलवेयर के अंदर आ जाएंगे। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्न में से कौन सा सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर की जासूसी करता है एवं आपसे संबंधित सूचनाओं का आदान प्रदान करता है।
तो देख लीजिए मेरे फ्रेंड्स, ये जासूसी करने की जब बात होती है तो मैंने कई बार बोला हुआ, ज़्यादा टाइम हम यहाँ पे नहीं करेंगे। आपको याद रखना है कि इसका राइट आंसर स्पाईवेयर हो जाएगा। जब जासूसी करने की बात होती है ना तो आपको स्पाईवेयर करके यहाँ पे आ जाना। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, किस प्रकार के साइबर अटैक में आपसे आपकी जानकारी मांगी जाती है, जैसे आपके पासवर्ड का नाम, जन्म तिथि, पिन आदि। तो ये कब किसके द्वारा मांगी जा सकती है? तो फ्रेंड्स आप बोलेंगे फिशिंग। क्या हो जाएगा राइट आंसर इसका? फिशिंग हो जाएगा। ऑप्शन बी पे लिखा हुआ ये इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, सभी स्टूडेंट क्वेश्चन को ध्यान से समझने की कोशिश करें। इनमें से कौन सा विद प्रोजेक्टर कनेक्टिविटी विकल्प नहीं है पूछा गया है ना, तो देखो कंप्यूटर ओनली होता है, एक प्रोजेक्टर ओनली होता है, डुप्लीकेट होता है और एक्सटेंड होता है, तो कौन सा नहीं होता है? तो इन्वर्टेड यहाँ पे नहीं होता है किसी भी प्रोजेक्टर कनेक्टिविटी का प्रकार। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, किस व्यू की मदद से आप टेक्स्ट या ग्राफिक्स का प्रिंट लेने से पहले पूर्वावलोकन करना, कई बार बोला हुआ है, ज्यादा टाइम नहीं लेंगे, आपको याद रखना है क्या हो जाएगा। प्रिंट, यहाँ पे फ्रेंड्स आपको याद रखना प्रिंट प्रीव्यू होता है। प्रिंट लेने आपकी फ्रेंड्स प्रिंट या ग्राफिक्स को प्रिंट लेने से पूरा पूर्व देखा जा सकता है, तो ये प्रिंट लेआउट के अंदर मिलेगा और प्रिंट लेआउट के अंदर आपको क्या मिलेगा, प्रिंट प्रीव्यू मिलेगा। क्या मिलेगा आपको? प्रिंट प्रीव्यू मिलेगा। ये भी आप लोग सभी याद रख लेना, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपकी बार बन सकता है। सभी स्टूडेंट बाद में जो जुड़े उनको भी संध्या कंप्यूटर की ओर से वेरी गुड मॉर्निंग। आप सभी को याद रखना है कि इस क्लासेस के अंदर जो भी आप यहाँ पे देख रहे हैं स्टूडेंट, उन सभी को याद रखना आज के सेशन के अंदर ये क्वेश्चंस काफी इंपॉर्टेंट है जो आपको एज इट इज आज एग्जाम में दिखने वाले हैं। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पिक्चर मैनेजर हैं मेरे friends, Microsoft Office Office picture manager की जब बात होती है ना तो आप बोलना ये मूल तस्वीर प्रबंधन सॉफ्टवेयर होता है, तस्वीर एडिटिंग करने के लिए सॉफ्टवेयर होता है जो एमएस ऑफिस द्वारा जारी किया गया है। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, एचडीएमआई पार्ट का विस्तारित रूप है। एचडीएमआई फ्रेंड्स केबल का प्रकार है जिसका आप बोलेंगे एचडीएमआई पोर्ट लिखा हुआ, पोर्ट लिखा हुआ, पोर्ट का फ्रेंड्स विस्तारित रूप क्या हो जाएगा, तो high definition multimedia interface option A पे लिखा हुआ, यही इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की और, क्वेश्चन नंबर सत्रह और क्या लिखा गया है थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिश करें। सीडी या डीवीडी पर डेटा जैसे संगीत, फोटो, दस्तावेज आदि लिखने की प्रक्रिया आमतौर पर आ, क्या कहलाती है? तो आप सभी को याद रखना है कि इन सभी को लिखने की जो प्रक्रिया होती है ना वो बर्निंग कहलाती है। सीडी अथवा डीवीडी में डेटा को कॉपी करना क्या कहलाता है, बर्निंग कहलाता है। ये सभी स्टूडेंट याद रख के जाना। आगे वाला क्वेश्चन, विंडोज 10 में फाइल या फोल्डर को लॉक करने में आपकी कौन सी एप्लीकेशन मदद कर सकती है? तो आप सभी स्टूडेंट याद रखेंगे विंडोज 10 में फाइल अथवा फोल्डर को लॉक करने की बात हो जाए तो आप क्या करके आना, फोल्डर लॉक करके आ जाना। क्या करके आएंगे, फोल्डर लॉक, यहाँ पे ऑप्शन सी पे लिखा हुआ, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, आमतौर पर किस प्रकार का ईमेल खाता व्यापार सेटिंग में उपयोग किया जाता है? जब ईमेल खाते की बात होती है आमतौर पर तो आपको याद रखना है कि वो क्या, जब आ, किसके बारे में बात हो रही है, व्यापार सेटिंग के बारे में बात कर रहा है, तो ऐसा कौन सा हो जाएगा, माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज कर लेना। जब व्यापार सेटिंग की बात हो जाए तो क्या करके आएंगे, माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज करके आ जाना। जबकि निजी ईमेल को डाउनलोड करने के लिए POP3 का उपयोग किया जाता है। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, अकाउंट एक विशेष उपयोगकर्ता अकाउंट जो कंप्यूटर पर लगभग विंडोज 10 की प्रत्येक सेटिंग यानी हर सेटिंग तक पहुंचाने का कार्य करता है। तो ऐसा कौन सा एक यूजर अकाउंट का प्रकार है जो विंडोज 10 की प्रत्येक सेटिंग तक पहुंचाएगा? तो विंडोज 10 की प्रत्येक सेटिंग तक पहुंचाने का कार्य कौन करेगा, एडमिनिस्ट्रेटर करेगा। जबकि आपको याद रखना है एडमिनिस्ट्रेटर तो करेगा, जब जब जबकि आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि ऐसा कौन सा एक यूजर अकाउंट का प्रकार है जिसके ऊपर अभिभावक के नियंत्रण रखा जा सकता, तो आप बेसिक यूजर अकाउंट बोले ना। आपको एग्जाम में बेसिक यूजर अकाउंट की बात होती है तो क्या कर लेना, स्टैंडर्ड और विशेष यूजर अकाउंट की बात होती है, विशेष या स्पेशल अकाउंट की बात होती है तो आप क्या करेंगे, सी करेंगे। फिलहाल इसका राइट आंसर एडमिनिस्ट्रेटर हो जाएगा। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, आमतौर पर किस प्रकार के निजी ईमेल खाते का उपयोग आपके कंप्यूटर पर ईमेल डाउनलोड करने के लिए किया जाता है? तो देखिए अभी मैंने बोला था जब व्यापार सेटिंग की बात हो तो, तो क्या करेंगे, माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज। अभी ईमेल डाउनलोड करने की बात हो रही है, निजी ईमेल खाते के अंदर आपके द्वारा ईमेल डाउनलोड करने की बात हो रही है, तो डाउनलोड करने के लिए तो किसका उपयोग किया जाएगा, POP3 का। किसका उपयोग किया जाएगा, ऑप्शन बी POP हो जाएगा। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, विंडोज 10 में प्रोग्राम इंस्टॉल करने के लिए आप क्या विकल्प उपयोग में ले सकते हैं? जब आपको विंडोज 10 में प्रोग्राम को इंस्टॉल करना है तो आप विंडो स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं, बिल्कुल इंटरनेट से कर सकते हैं, सीडी, डीवीडी अथवा पेन ड्राइव से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर उपरोक्त सभी हो जाएगा। सभी विकल्प के द्वारा आप आ, अपने फ्रेंड्स सिस्टम के अंदर क्या कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर सकते हैं। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, क्वेश्चन नंबर 23, और क्या पूछा गया है, निम्न में से कौन सी सुविधा आपके कंप्यूटर की स्थिति और सिस्टम सेटिंग को पिछली बार के समय में वापस करने के लिए उपयोग की जाती है? तो किसी डेटा को पुनः प्राप्त करने की बात हो रही है, पिछली प्रक्रिया में डेटा वापस पुनः प्राप्त करना, तो यहाँ पे बात करा सिस्टम रीस्टोर पॉइंट के बारे में। यहाँ पे ऑप्शन ए पे लिखा हुआ सिस्टम रीस्टोर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, विंडोज 10 में एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं किया जा सकता। विंडोज 10 में एक सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल्ड नहीं किया जा सकता है। तो देखो इंटरनेट से तो कर सकते हैं, विंडो स्टोर से भी कर सकते हैं, सीडी डीवीडी पेन ड्राइव से भी तो कर सकते हैं। तो यहाँ पे किसका नहीं किया जा सकता, तो वर्ड फाइल यानी एमएस वर्ड से कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते, क्योंकि एमएस वर्ड तो खुद एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर होता है। बिल्कुल ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, क्वेश्चन नंबर 25, एमएस पावर पॉइंट 2010 की फाइल का डिफॉल्ट एक्सटेंशन क्या होता है? एमएस वर्ड, एमएस पावर पॉइंट 2010 के अंदर जो डिफॉल्ट जो एक्सटेंशन नेम होता है वो कौन सा होता है? डॉट पी पी टी एक्स सभी स्टूडेंट को आना चाहिए अगर हमारे साथ में वो पहले से जुड़ा हुआ है। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है। एम एस पावर पॉइंट का पेज क्या कहलाता है? आप सभी को याद रखना, एम एस पावर पॉइंट का पेज क्या कहलाएगा? मेरे फ्रेंड्स, पावर पॉइंट का पेज तो स्लाइड कहलाता है, एक्सेल का पेज फ्रेंड्स सीट कहलाता है, और एम एस वर्ड का पेज तो क्या कहलाएगा? डॉक्यूमेंट कहलाएगा। ये सभी को याद रखना है। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है। पावर पॉइंट 2010 में स्लाइड शो देखने के लिए कौन सी की का उपयोग किया जाता है? ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। स्लाइड शो देखने के लिए तो किसका उपयोग किया जाता है? एफ फाइव का। एफ वन तो help and support, F eleven Excel में न्यू चार्ट डालता है, जबकि एफ थ्री सर्च करने के लिए काम में लिया जाता है। एम एस पावर पॉइंट में डुप्लीकेट स्लाइड इंसर्ट करना कई बार बोला हुआ, सीधे सीधे फ्रेंड्स आंसर बताने की कोशिश करूंगा। अगर ऐसा क्वेश्चन बनता है तो राइट आंसर क्या करके आएंगे? कंट्रोल डी करके आ जाना। फ्रेंड्स सभी स्टूडेंट से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि एक बार इस सेशन को लाइक अवश्य कीजिए। फ्रेंड्स अगर फ्रेंड्स आपका फ्रेंड्स अगर प्यार स्नेह रहा तो आपके एग्जाम में इसी तरह से क्वेश्चन 101% फ्रेंड्स देखने को मिलेंगे, ये दावा करता हूं, क्योंकि ये सभी फ्रेंड्स बुक्स का एक कह सकते हैं निचोड़ कह सकते हैं, यानी एक तो रात शाम वाली जो क्लास देखी आपने मैराथन क्लास और एक अभी ये देखी है, तो मेरे हिसाब से ये इन दोनों मैराथन के अंदर मैंने पूरे rscit बुक्स का निचोड़ कर लिया है। भले आपने कोई भी वीडियो नहीं पढ़ा, अगर ये दो क्लास भी देख के चले जाएंगे तो आपके नीचे थे फ्रेंड्स अच्छे मार्क्स के साथ में आप उत्तीर्ण होंगे, ये दावा करता हूँ। निम्न में से किस कुंजी का कुंजी द्वारा पावर पॉइंट प्रस्तुतिकरण में नई स्लाइड जोड़ी जा सकती है? देखो डुप्लीकेट के लिए कंट्रोल डी और न्यू स्लाइड के लिए क्या करेंगे? कंट्रोल एम। न्यू फाइल पूछे ना तो न्यू फाइल पूछे तो कंट्रोल एन करना और न्यू स्लाइड पूछे तो, तो कंट्रोल एम आपको याद ही है। आगे वाला क्वेश्चन, किस व्यू में स्लाइड की छोटी तस्वीरें नजर आती है? यानी छोटी छोटी तस्वीरों के रूप में विभाजित करने का कार्य स्लाइड को कौन करता है? तो आप बोलेंगे स्लाइड सॉर्टर व्यू। कौन करेगा? ऑप्शन ए पे लिखा हुआ स्लाइड सॉर्टर व्यू, ये क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 31 और क्या पूछा गया है? एक स्लाइड शो में स्लाइड चेंज होने पर डिस्प्ले के लिए जो अप्लाइड इफेक्ट होती है वो क्या कहलाती है? तो स्लाइड चेंज होने पर डिस्प्ले इफेक्ट जो कहलाएगा वो स्लाइड ट्रांजिशन कहलाएगा। सभी को फ्रेंड्स ये तो रोजाना मैं क्वेश्चन डालता हूँ, सभी को आना चाहिए। किसी भी क्वेश्चन ये किसी भी स्टूडेंट का ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये क्वेश्चन तो मैंने कई बार डाल दिया था। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, प्रेजेंटेशन में विद्यमान सभी स्लाइडों का एक जैसा प्रदर्शन चाहने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? सभी स्लाइडों का एक जैसा बैकग्राउंड रखने के लिए आप प्रेजेंटेशन डिजाइन टेम्पलेट का उपयोग करेंगे। ये ऑप्शन सी पे लिखा हुआ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मेरे फ्रेंड्स सभी स्टूडेंट एक बार इस क्लास को लाइक अवश्य करें और अपने दोस्तों के साथ में सेशन को अवश्य शेयर करें। मैंने काफ़ी मेहनत से आपके लिए वीडियो टाइप करके बनाया है, तो आप सभी स्टूडेंट इन क्वेश्चन को फ्रेंड्स अपनी ओर से थोड़ा सपोर्ट करेंगे ताकि फ्रेंड्स और भी स्टूडेंट तक ये पहुंचेगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो का थोड़ा सा फ्रेंड्स लेवल अच्छा रहेगा तो हमें भी फ्रेंड्स मोटिवेशन मिलेगा। हम इसी तरह से आपके लिए और भी इंपॉर्टेंट कंटेंट के साथ में आपके लिए हमेशा के लिए इस तरह से कभी और भी कंप्यूटर रिलेटेड क्वेश्चन चलाते रहेंगे, जैसे सीईटी एग्जाम है, एलडीसी, पुलिस कांस्टेबल, बहुत सारे एग्जाम है जहाँ पे कंप्यूटर के सीधे सीधे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक नई प्रेजेंटेशन बनाई जा सकती है, खाली प्रेजेंटेशन से बना सकते हैं, मौजूदा से बना सकते हैं, डिजाइन प्रेजेंटेशन से बना सकते हैं, तो यहाँ पे भी करेक्ट आंसर उपरोक्त सभी हो जाएगा। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, मोशन पाथ क्या है? मेरे फ्रेंड से मोशन पाथ की बात हो रही है तो मोशन पाथ क्या होता है आप सभी को कई बार बोला हुआ एक एनिमेशन का प्रकार है, जो स्लाइड पर आइटम्स होती है ना उसको मूव करने की विधि होती है, लेकिन है क्या ये एनिमेशन के अंदर आता है। आप ऐसा क्वेश्चन बन जाता है तो ये श्योर आपको ये लाइन लिखी हुई मिलेगी, एक स्लाइड पर आइटम्स को मूव करने की एक विधि कह सकते हैं। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, डेटा और सूचनाओं को समझने में आसान व आकर्षक तरीके से विजुअल रूप में रिप्रेजेंट कौन करता है? देखिए डेटा को और सूचना को आकर्षक तरीके से समझाने के लिए जो विजुअल रूप में रिप्रेजेंट करने का कार्य करता है वो कौन करता है? वो चार्ट करेगा। ये क्वेश्चन भी आप अवश्य याद रख के जाना। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, वर्कशीट में एक स्थान से फॉर्मेटिंग को कॉपी कर, वर्कशीट से एक, एक स्थान से किसी फॉर्मेटिंग को कॉपी कर आ, आ, किसी दूसरे स्थान पर फॉर्मेटिंग अप्लाई करने के लिए हम किसका उपयोग करेंगे? ये बहुत बार आपने देखा हुआ क्वेश्चन। तो आ, ये होम कॉपी पेस्ट से तो नहीं होगा क्योंकि इसने फॉर्मेटिंग का बोला है, कंट्रोल सी कंट्रोल we भी नहीं होगा। एक्सेल में फॉर्मेटिंग कॉपी करने के लिए कोई विकल्प तरीका नहीं होता, ऐसा तो नहीं है। तो स्टैंडर्ड टूल बार होता है, यहाँ पे उपस्थित जो एक फॉर्मेट पेंटर होता है, इस फॉर्मेट पेंटर का उपयोग करते हुए आप क्या कर सकते हैं, फॉर्मेट पेंटर का लागू कर सकते हैं। ऑप्शन डी पे लिखा हुआ करेक्ट आंसर। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, एम एस एक्सेल में निम्न में से कौन सा चार्ट 100% तक के मूल्य को जोड़ या प्रतिशत को दर्शाता है? तो देखिए 100% तक प्रतिशत को दिखाना बात मैंने कई बार बोली हुई है, कोई यहाँ पे सोचने वाली बात नहीं है। गोलाकार आकार में कौन सा होता है? पाई चार्ट। तो यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के सामने है, एक सूत्र बनाने के लिए आप किसका उपयोग कर सकते हैं? सूत्र बनाने के लिए आप किसका उपयोग करेंगे? सेल वैल्यू और सेल संदर्भ। सेल वैल्यू का नहीं, नहीं तो आएगा ही नहीं मेरे फ्रेंड्स, सेल वैल्यू लेकिन सेल संदर्भ का नहीं, यहाँ पे आपको याद रखना है दोनों विकल्प सही है। यानी आप बोलेंगे भाई सेल वैल्यू और सेल संदर्भों में दोनों में यहाँ पे हो जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, एक्सेल में बनी हुई फाइल का डिफॉल्ट नाम बताइए, सभी को आना चाहिए। ये क्वेश्चन बार बार बना रहा बन रहा है आज के टाइम में, तो बुक फर्स्ट हो जाएगा, ऑप्शन ए पे लिखा हुआ है। मेरे फ्रेंड जो भी स्टूडेंट बाद में जुड़े उनको भी संध्या कंप्यूटर की ओर से होने वाले एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक। सभी को गुड मॉर्निंग, राम राम। आप सभी को याद रखना, इसी तरह से आप इस सेशन के अंदर और भी बहुत सारे स्टूडेंट तक ये लिंक शेयर करें ताकि ये वीडियो फ्रेंड सभी के लिए एक कह सकते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसमें वो क्वेश्चन सभी हैं जो आज आपके एग्जाम में बिल्कुल फ्रेंड्स देखने को मिल सकते हैं। बुक फर्स्ट तो किसका होता है? एक्सेल का होता है। डॉक्यूमेंट फर्स्ट किसका हो जाएगा? एम एस वर्ड का हो जाएगा। और प्रेजेंटेशन फर्स्ट किसका हो जाएगा?
एक्सेल का हो जाता है। और अनटाइटल तो आपको याद रखना है नोटपैड का होता है, ये तो मैंने कई बार क्वेश्चन बताया। और नोटपैड का एक्सटेंशन नेम क्या होता है, तो नहीं, नोटपैड के अंदर फ्रेंड्स डिफॉल्ट नाम क्या होता है बनी हुई फाइल का, अनटाइटल। प्रेजेंटेशन फर्स्ट किसका होता है, पावर पॉइंट का। एमएस वर्ड में डॉक्यूमेंट फर्स्ट और एक्सेल में बुक फर्स्ट। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, वर्कशीट में हॉरिजेंटल और वर्टिकली लाइनों को क्या कहा जाता है? वर्कशीट में हॉरिजेंटल और वर्टिकली लाइनों को क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स आप बोलेंगे ग्रिड लाइन कहा जाता है। क्या बोलेंगे इसको? ग्रिड लाइन, ऑप्शन डी पे लिखा हुआ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2010 चयनित सेल से एक चार्ट बनाने के लिए किस कुंजी का उपयोग किया जाता है? अभी चार्ट बनाने की शॉर्टकट की पूछी है तो ये तो मैंने कई बार बोला हुआ एफ इलेवन होती है। न्यू चार्ट की क्या हो जाएगी? एफ इलेवन हो जाएगी। जबकि न्यू सीट पूछे मेरे फ्रेंड्स, क्या पूछे आपको? न्यू सीट की बात होती है मेरे फ्रेंड्स, न्यू सीट की बात होती है तो न्यू सीट के लिए तो आप क्या करेंगे, न्यू सीट की तो क्या हो जाएगी, न्यू सीट की तो होती है शिफ्ट के साथ में एफ वन होती है। न्यू सीट की क्या होती है, शिफ्ट के साथ में क्या होती है, न्यू सीट डालने की एफ वन होती है। जबकि यहाँ पे correct answer option B F eleven हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन, एक्सेल में सीट का डिफॉल्ट व्यू क्या होता है? एक्सेल के अंदर जो फाइल तैयार करेंगे उसका डिफॉल्ट व्यू क्या दिखेगा आपको? नॉर्मल मोड में दिखता है। अगर नॉर्मल मोड में आपको एक्सेल की बात होती है तो पावर पॉइंट होता है ना, उस पावर पॉइंट का भी फ्रेंड्स क्या होता है डिफॉल्ट व्यू, तो आप बोलेंगे उसका भी तो यही होता है। तो आप बोलेंगे एम एस वर्ड का क्या होता था, एम एस वर्ड का तो क्या होता है मेरे फ्रेंड्स, प्रिंट लेआउट होता है। एम एस वर्ड का तो क्या हो जाएगा, एम एस वर्ड का तो मेरे फ्रेंड्स प्रिंट लेआउट होता है, ये एम एस वर्ड का हो जाएगा। बाकी एक्सेल वर्ड का, एक्सेल और पावर पॉइंट का दोनों का नॉर्मल होता है। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, स्प्रेडशीट में एक पंक्ति तथा कॉलम का इंटरसेक्शन क्या कहलाता है? एक फ्रेंड्स ये रो है और ये फ्रेंड्स कॉलम है, जब रो और कॉलम का कटा होगा बीच में इंटरसेक्शन क्या कहलाएगा, सेल कहलाएगा। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, एक्सेल में चार्ट बनाते समय किसी सूचना को मुख्य रूप से दर्शाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? चार्ट बनाते समय किसी डेटा को मुख्य रूप से दर्शाने के लिए, देखिए फ्रेंड्स डेटा को मुख्य रूप से दर्शाने के लिए डेटा लेबल्स का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन ए पे लिखा हुआ इसका करेक्ट आंसर। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, सेल के चारों ओर एक काले रंग की सीमा सेल को क्या संकेत करती है? तो सेल के चारों ओर काले रंग की सीमा ये तय करती है कि उस सेल के ऊपर वर्तमान में काम किया जा रहा है, इसका मतलब बोलेंगे ये सक्रिय सेल कहलाएगी। क्या कहलाएगी? ऑप्शन सी पे लिखा हुआ सक्रिय सेल, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन, एक्सेल वर्कबुक निम्न में से किन के संयोजन से बनती है? एक्सेल की जो वर्कबुक होती है ना वो किन से मिलके बनती है? चार्ट से नहीं बोलेंगे, वर्कशीट, यानी वर्कशीट और चार्ट दोनों बोल के आ जाना, यानी दोनों से मिलके बनी है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया, ग्राम सेवक प्री के अंदर भी ये क्वेश्चन बना था, आप सभी को याद रखना, वर्कशीट और चार्ट दोनों करेंगे।
आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है। मेरे फ्रेंड्स, मैं आप सभी स्टूडेंट कमेंट करते जाइए। मैं फ्रेंड्स, मेरा अभी फिलहाल फोकस पूरी तरह से फ्रेंड्स इस क्वेश्चन के ऊपर है। सभी स्टूडेंट अपने एग्जाम के अंदर फ्रेंड्स जाने से पहले ये निश्चित फ्रेंड्स तय कर ले कि आप एक तो ओरिजिनल आईडी प्रूफ आपको लेके जाना है। ओरिजिनल आईडी प्रूफ जैसे Aadhaar card, voter ID, driving licence कुछ भी कह सकते हैं, और उसके साथ में वो जेरोक्स नहीं चलेगी फ्रेंड्स, ओरिजिनल बोला यानी मेन प्रूफ होना चाहिए, जेरोक्स नहीं चलेगी। और फ्रेंड्स एक आप आ, अपना प्रवेश पत्र लेके अवश्य जाए, ओ एम आर शीट भरने में सावधानी रखें। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो भी आपको इस तरह से छोटे छोटे पॉइंट याद रखना है। हालांकि आपने एडमिट कार्ड के ऊपर जो संकेत लिखे हुए हैं ना, उन संकेत को एक बार अवश्य देखें। आप अपने एग्जाम सेंटर पे कम से कम ग्यारह बजे से पहले पहले पहुंचने की कोशिश करें, क्योंकि साढ़े ग्यारह बजे तो फ्रेंड्स आपके जो एग्जाम जो हॉल होता है वहाँ के गेट का फ्रेंड्स नियम है कि साढ़े ग्यारह के बाद में आपको प्रवेश नहीं दिया जा सकता है। इसलिए आप अपने समय सीमा को ध्यान में रखते हुए वहाँ पे एग्जाम में कोई ऐसी लापरवाही ना करें जिससे आपको परेशान होना पड़े। तो आपको याद रखना है प्रवेश पत्र के साथ में ओरिजिनल आईडी लेके जाना है, ये सभी स्टूडेंट याद रखेंगे। अगर आपके प्रवेश पत्र के अंदर नाम और अपने आईडी प्रूफ के अंदर नाम के अंदर थोड़ा चेंजेस है तो आप टेंथ बोर्ड की मार्कशीट को लेके जा सकते हैं। देखिए सैंतालीसवां क्वेश्चन, एक वर्कशीट में रो तथा कॉलम का रो तथा कॉलम टाइटल को होल्ड करने हेतु ताकि जब वर्कशीट को स्क्रॉल किया जाए तो वे होल्ड ना हो, निम्न में से क्या उपयोग में लिया जा सकता है। ये सभी क्वेश्चन मैंने ऑलमोस्ट फ्रेंड्स आपको बता दिए हैं, लेकिन आपको याद रखना है महामैराथन क्लास का मतलब ये है कि आज दिन तक आपने पढ़ा उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से है वो सभी मैं आज इस सेशन के अंदर करवाने जा रहा हूँ। अगर फ्रेंड्स किसी स्टूडेंट ने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा तो ये क्लास और एक फ्रेंड्स शाम को ली गई एक घंटे की क्लास, उन दोनों को देख लेना, आपका निश्चित फ्रेंड्स rscit में स्कोर बहुत बेहतरीन होगा। आगे वाला क्वेश्चन, इसका right answer freeze panes command हो जाएगा। आगे वाला क्वेश्चन, व्यू मेन्यू में स्प्लिट ऑप्शन होता है, उसका क्या कार्य होता है? व्यू मेन्यू में स्प्लिट ऑप्शन का कार्य ये होता है कि ये विंडोज को क्या करता है, दो भागों में बांटता है। विंडोज को दो भागों में बांटने का कार्य कौन करेगा, स्प्लिट ऑप्शन करता है। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, स्पेलिंग चेक करने की शॉर्टकट कुंजी कौन सी है? तो आप सभी को याद रखना, स्पेलिंग को चेक करने के लिए हम कौन सी कुंजी दबा सकते हैं, तो आप सभी को याद रखना है भाई एफ सेवन को उपयोग में ले सकते हैं। कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन ए एफ सेवन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 50, और क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है एक फाइल जिसमें पूर्व निर्धारित सेटिंग का उपयोग जनरल डॉक्यूमेंट को बनाने के लिए किया जाता है, जनरल डॉक्यूमेंट को बनाने के लिए किया जाता है। तो आप सभी स्टूडेंट को याद रखना, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया तो इसका ऐसा क्वेश्चन बन जाता तो क्या करके आएंगे, टेम्पलेट कर लेना, ऑप्शन बी पे लिखा हुआ है ना टेम्पलेट, इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, क्वेश्चन नंबर 51 के अंदर क्या पूछा गया है, खाली जगह एक विशेष सूची है जो डॉक्यूमेंट में अपने से संबंधित रेफरेंस पेज के साथ में उपस्थित होता है। डॉक्यूमेंट में अपने से फ्रेंड्स संबंधित रेफरेंस पेज के साथ में उपस्थित होने की बात हो तो आप क्या करके आएंगे, टेबल ऑफ कंटेंट कर लेना, ऑप्शन सी पे लिखा हुआ है राइट आंसर।
नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर। वर्ड 2010 में रिबिन किसकी एक श्रृंखला है? मेरे फ्रेंड्स रिबिन किसकी एक श्रृंखला होती है? क्वेश्चन कई बार बना है, तो आप याद रख लेना टैब्स की श्रृंखला होती है। किसकी श्रृंखला? टैब्स की श्रृंखला होती है। आगे वाला क्वेश्चन आपको याद रखना है, प्रिंट करने से पहले एक दस्तावेज कैसा दिखेगा ये जानने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है? तो आप बोलेंगे भाई डॉक्यूमेंट को पहले से तय करना कैसा दिखेगा, ये तो प्रिंट प्रीव्यू होता है। प्रिंट प्रीव्यू आपको हिंदी में क्या लिखा हुआ मिलेगा? प्रिंट पूर्वावलोकन, और इंग्लिश में लिखा हुआ मिलेगा प्रिंट प्रीव्यू, दोनों एक ही बात है। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, इनमें से क्या इस्तेमाल कर आप डॉक्यूमेंट के मोड को पोर्ट्रेट से लैंडस्केप में बदल सकते हैं? तो आपको याद रखना है भाई ये कार्य हेडर फुटर से होता है क्या नहीं, तो ये आपको याद रखना है पेज सेटअप डायलॉग बॉक्स से करेंगे। क्या करेंगे? पेज सेटअप डायलॉग बॉक्स से करेंगे या पेज ओरिएंटेशन उसी के अंदर ऑप्शन होता है, वहां से आप चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन, वर्ड रैप का क्या अर्थ होता है? मेरे फ्रेंड्स वर्ड रैप का मतलब ये होता है कि जैसे ही लाइन पूरी हो गई उस लाइन को सवती अगली लाइन में पहुंचाने का कार्य कौन करेगा? वर्ड रैप कर लेगा। तो आप सभी स्टूडेंट याद रखेंगे टेक्स्ट को सवत ही अगली लाइन में पहुंचाने का कार्य करेगा कौन? वर्ड रैप करेगा। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, डॉक्यूमेंट में किसी निश्चित लोकेशन पर पहुंचने के लिए हम किसका उपयोग करेंगे? कई बार एग्जाम में क्वेश्चन डाला है तो आपको याद रखना है भाई ये सभी क्वेश्चन एग्जाम में बैठने से पहले फ्रेंड्स एक बार जरूर जरूर देख लेना, वरना फिर बाद में फ्रेंड्स आपको दिक्कत हो जाएगी। अगर फ्रेंड्स आपने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है तो ये क्वेश्चन आप अवश्य देख के जाना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट आंसर बुक मार्क हो जाएगा। भले ही आपको क्वेश्चन आ रहे हैं तो एक बार जल्दी जल्दी रिवाइज हो जाएगा आपका। मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं ले रहा हूँ किसी क्वेश्चन के अंदर, मैं सीधे ही आपको क्वेश्चन का आंसर बता रहा हूँ, तो ये थोड़ा याद रख लेना। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, आप एम एस वर्ड में किसी भी वर्ण की घात टाइप करने के लिए आप निम्न में से किस विकल्प को चुनेंगे? आप किसी के ऊपर वर्ण या घात को टाइप करना चाहते हैं तो आप किस विकल्प का उपयोग करेंगे? मेरे फ्रेंड्स घात को टाइप करने के लिए तो आप किसका उपयोग करेंगे? यहाँ पे सुपर स्क्रिप्ट का उपयोग करेंगे। जैसे एक्स के ऊपर इस तरह से बात हो रही है, ये एक्स के ऊपर लिखना, ये तो सब स्क्रिप्ट सुपर स्क्रिप्ट, और एक्स के नीचे लिखना ये क्या हो जाएगा, सब स्क्रिप्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा सब स्क्रिप्ट। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, गटर मार्जिन क्या है? काफी इजी क्वेश्चन है। गटर मार्जिन आपको याद रखना, जब आप बाइंडिंग बुक बनाते हो ना तो गटर मार्जिन का काफी उपयोग किया जाता है। तो वो मार्जिन जो प्रिंटिंग आ, प्रिंटिंग के दौरान बाइंडिंग भाग में जोड़ा जाता है, बाइंडिंग होते हैं ना, आप फाइल को बाइंडिंग करवाते वक्त जो जगह दी जाती है वो क्या कहलाती है, गटर मार्जिन कहलाती है। ये अवश्य याद रख लेना। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, वर्ड में फाइल कहलाती है। मेरे फ्रेंड्स एम एस वर्ड की जो फाइल है वो क्या कहलाती है? तो आपको याद रखना, बहुत इजी क्वेश्चन है लेकिन एग्जाम में बार बार बन सकता था, इसलिए आपको याद रखना है डॉक्यूमेंट कहलाएगा।
नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन, फॉन्ट डायलॉग बॉक्स प्रदर्शित करने के लिए किस कुंजी का प्रयोग किया जाता है? तो ये बहुत इजी क्वेश्चन है, कई बार मैंने डाला है। कंट्रोल डी का उपयोग कर लेंगे। किसका उपयोग कर लेंगे? कंट्रोल डी का। जबकि एम एस पावर पॉइंट में कंट्रोल डी का मतलब क्या होता है? तो एम एस पावर पॉइंट में कंट्रोल डी तो क्या कर लेगी? डुप्लीकेट स्लाइड को डालेगी। डुप्लीकेट स्लाइड डालने की तो कंट्रोल डी होती है, लेकिन एम एस पावर पॉइंट में बात ना करे और एम एस वर्ड के अंदर बात करे तो ये क्या कार्य करेगा? फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन करेगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन, निम्न में से एम एस वर्ड में फॉन्ट स्टाइल नहीं है। निम्न में से एम एस वर्ड में फॉन्ट स्टाइल नहीं है। जस्टिफाई, बोल्ड, अंडरलाइन या इटैलिक। तो आपको याद रखना भाई, जस्टिफाई तो अलाइनमेंट का प्रकार होता है जो दोनों ओर से सेम अलाइनमेंट करता है। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, बाईं तरफ के किसी अकेले अक्षर को मिटाने के लिए कौन सी कुंजी का प्रयोग किया जाता है? बाईं तरफ के किसी अकेले अक्षर को मिटाने के लिए तो बैक स्पेस का उपयोग किया जाएगा, जबकि दाईं ओर से मिटाने के लिए किसका उपयोग किया जाएगा? डिलीट का उपयोग किया जाता है। सभी स्टूडेंट जो बाद में अभी फ्रेंड्स हाल ही में जुड़े उन सभी को संध्या कंप्यूटर की ओर से होने वाले एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक। फ्रेंड्स सभी विद्यार्थियों को गुड मॉर्निंग, राम राम। आप सभी स्टूडेंट इसी तरह से इस सेशन के अंदर जुड़ते जाइए और फ्रेंड्स सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में फ्रेंड्स शेयर करें और लाइक करने की कोशिश करें। मेरे फ्रेंड्स लाइक करने में कोई कंजूसी ना करे। फ्रेंड्स आपके लिए फ्रेंड्स दिन रात एक करके हमने आपको इस फ्रेंड्स संध्या कंप्यूटर ने आप फ्रेंड्स सभी की तैयारी को बेहतरीन करने में काफ़ी योगदान दिया है। तो फ्रेंड्स आप एक बार इस वीडियो को लाइक अवश्य करें और इस वीडियो को पूरा देखना ना भूले। तो देखिए फ्रेंड्स, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में किस कमांड के द्वारा बहुत सारे व्यक्तियों को एक साथ मेल भेज सकते हैं? तो मेल भेजने की बात हो रही है, एक साथ मेल मर्ज करके आ जाएंगे। क्या करेंगे? मेल मर्ज हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे रेडी टू यूज के नाम से जाना जाता है? रेडी टू यूज किसे बोलेंगे मेरे फ्रेंड्स? रेडी टू यूज तो आप किसको बोल सकते हैं? क्लिप आर्ट को बोलेंगे। किसको बोलेंगे? Clip art. जबकि स्मार्ट आर्ट को तो क्या बोलेंगे? रेडी टू शेप्स बोल सकते हैं। इसको तो क्या बोलेंगे आप? रेडी टू शेप्स बोलेंगे। ठीक है मेरे फ्रेंड्स। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, सभी स्टूडेंट ध्यान से यहाँ पे क्वेश्चन को देखेंगे। कौन सा अलाइनमेंट मोड दस्तावेज को दोनों ओर से अलाइन कर देता है? अभी मैंने वो बात की थी भाई पेज के दोनों साइड से सेम मार्जिन देना कार्य ये हो जाएगा, सेम अलाइनमेंट देना क्या हो जाएगा? जस्टिफाई हो जाएगा। इसकी शॉर्टकट की कंट्रोल के साथ में क्या होती है? तो आप याद रखना जे होती है। क्या होती है? कंट्रोल जे होती है। आगे वाला क्वेश्चन, जीपीएस को, जीपीएस का पूरा नाम बताइए मेरे फ्रेंड। जीपीएस तो कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो जीपीएस का पूरा नाम क्या हो जाएगा? ग्राफिकल। देखिए ग्राफिकल नहीं बोलना है, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, जीपीएस की बात हो रही है, global positioning system, option B पे लिखा हुआ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, क्वेश्चन नंबर 67, निम्न में से कौन सा स्क्रीन लॉक एंड्रॉइड डिवाइस पर उपलब्ध है? एंड्रॉइड डिवाइस पर इनमें से कौन सा स्क्रीन लॉक उपलब्ध है? तो आप सभी स्टूडेंट याद रखना, पैटर्न होता है, पिन होता है, पासवर्ड, उपरोक्त सभी, इसका भी क्या होगा करेक्ट आंसर।
नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन, ईपीडीएस का पूरा नाम बताइए। मेरे फ्रेंड्स ईपीडीएस का पूरा नाम क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है। ऑप्शन ए पे लिखा हुआ ये इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, सभी स्टूडेंट थोड़ा याद रख के जाना। आगे वाला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है, ब्लूटूथ किस प्रकार का नेटवर्क होता है? ब्लूटूथ सभी को याद रखना भाई, पर्सनल एरिया नेटवर्क होता है, पेन का उदाहरण होता है। लैन का पूरा नाम लोकल एरिया नेटवर्क, सबसे बड़ा फैला हुआ नेटवर्क वैन होता है, वाइड एरिया नेटवर्क। और एक फ्रेंड्स 10 किलोमीटर तक एरिया में सीमित दायरे के लिए, या 10 किलो या 10 किलोमीटर तक फ्रेंड्स एरिया में फैला हुआ नेटवर्क का मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क कहलाता है, जो शहरी नेटवर्कों में काम में लिया जाता है। निम्न में से कौन सा ऐप नागरिकों के मुद्दों को हल करने और समाधान प्रदान करने के लिए बनाया गया? तो आप ये क्वेश्चन अंडरलाइन कर दीजिए, याद रखने की कोशिश करना। राज संपर्क हो जाता है, इसके हेल्पलाइन नंबर तो क्या होते हैं? 181 होते हैं। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, नवीनतम एंड्रॉइड मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है? तो देखिए आप बुक्स के अकॉर्डिंग नवीनतम सबसे नया एंड्रॉइड बुक्स के अकॉर्डिंग वर्जन कौन सा हो जाएगा? आप बोलेंगे नौगाट हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? नौगाट सबसे नवीनतम। और पहला पूछे तो क्या करेंगे? एस्ट्रो कर लेना। पहला पूछे तो क्या करेंगे? एस्ट्रो। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, निम्न में से कौन सा open source mobile operating system, निम्न में से कौन सा मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम जो open source mobile operating system कहलाता है? तो एंड्रॉइड मोबाइल, एंड्रॉइड जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है इसे क्या बोला जाता है? ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम कहा जाता है। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, रास्ता खोजने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? रास्ता या पाथ खोजने के लिए तो सभी को याद रखना है, कोई ज्यादा यहाँ पे टाइम लेने की आवश्यकता नहीं है, गूगल मैप हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, निम्न में से कौन सा मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है पूछा है, तो आपको याद रखना है कौन सा मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा। देखो एंड्रॉइड होता है, आईओएस होता है और विंडोज फोन भी होता है, लिनक्स नहीं होता। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, निम्न में से हैंड हेल्ड डिवाइस के प्रकार नहीं है, नहीं है पूछा है ना, तो देखो फीचर फोन यानी स्मार्टफोन तो होता है जिसको अपने हथेली पे रख के इस्तेमाल किया जा सकता है, उनको हैंड हेल्ड डिवाइस कहा जाता है। स्मार्टफोन भी होता है, टैबलेट भी होता है, लेकिन लैपटॉप होता है ना, ये हैंड हेल्ड डिवाइस की श्रेणी में नहीं आता है। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन, आईटीआर के लिए फिलिंग फॉर्म कौन सा है? Friends ITR income tax return के लिए जो आयकर में फ्रेंड्स पैन कार्ड के लिए न्यू आवेदन के लिए फॉर्म कौन सा होता है, तो आप सभी को याद रखना फॉर्म नंबर 49 ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? फॉर्म 49 ए हो जाएगा। आगे वाला क्वेश्चन, राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल के संदर्भ में ईपिक क्या है? राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल के संदर्भ में ईपिक क्या है? तो आपको याद रखना है ईपिक मतलब कह सकते हैं इलेक्शन फोटो आइडेंटिटी कार्ड हो जाएगा। Election photo identity card, election photo चुनाव फोटो पहचान पत्र, इलेक्शन फोटो आइडेंटिटी कार्ड, तो यही हो जाएगा ऑप्शन बी।
नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन, टीडीएस का पूरा नाम बताइए। अगली बार भी क्वेश्चन आया था तो बोलेंगे tax deducted at source, tax deducted at source हो जाएगा, यानी स्रोत पर कर कटौती कह सकते हैं, ऑप्शन सी। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन, पीएनआर का पूरा नाम बताइए। जी हाँ मेरे फ्रेंड्स, पीएनआर का पूरा नाम एग्जाम में आता है तो क्या करके आएंगे, पीएनआर का पूरा नाम क्या होता है, पैसेंजर नेम रिकॉर्ड होता है। Passenger name record option A पे लिखा हुआ, ये इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। किस प्राधिकरण द्वारा पैन कार्ड को जारी किया गया, ये इजी क्वेश्चन है। पैन कार्ड को जारी करने वाली फ्रेंड्स एक पोर्टल का नाम क्या कह सकते हैं, तो एनएसडीएल बोलेंगे, नेशनल डेडिकेटेड, देखो नेशनल सिक्योरिटी डिपॉजिटरी लिमिटेड होता है। यूआईडीएआई ये तो क्या जारी करता है, तो आपको याद रखना है, तो आधार कार्ड जारी करता है। एनवीएसपी ये तो क्या वोटर आईडी बनाने वाला पोर्टल है, यानी वोटर कार्ड जो होते हैं ना, वो इलेक्शन कार्ड कौन बनाता है, एनवीएसपी एक उसके नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल इसका नाम होता है, सभी को लगभग याद होगा, मैंने फुल फॉर्म भी डाली हुई है इसकी। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, नागरिक ऑनलाइन माध्यम से रोजगार के लिए कैसे पंजीकरण कर सकता है। तो नागरिक ऑनलाइन माध्यम से रोजगार के लिए पंजीकरण करना चाहता है ना, तो वो ई मित्रा से कर सकता है, रोजगार विभाग की वेबसाइट से कर सकता है, तो यहाँ पे उपरोक्त दोनों हो जाएगा। बहुत ईजी बात हो रही है यहाँ पे। आगे वाला क्वेश्चन, एसएसओ का उद्देश्य बताइए। एसएसओ का पूरा नाम तो सभी को आता है, सिंगल साइन ऑन होता है, लेकिन उद्देश्य की बात हो रही है तो सहायता डेस्क लागत को कम करता है, ग्राहक संतुष्टि को बेहतर बनाता है, उत्पादकता बढ़ा देता है। यहाँ पे भी उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, आप सभी को याद रखना, हमने एक इवनिंग टाइम में एक महा मैराथन क्लास ली थी, उसके अंदर ये क्वेश्चन जो बाकी रखे थे हमने, उन क्वेश्चन को फ्रेंड्स आज मैंने मॉर्निंग वाले में रखा है, ताकि फ्रेंड्स ये भूलेंगे नहीं। ये सभी क्वेश्चन आप एक बार देख लेंगे ना तो आई होप फ्रेंड्स आपके एग्जाम में इतनी फ्रेंड्स हेल्प मिल जाएगी, आप सोच नहीं सकते। इसलिए इन क्वेश्चन को एक बार अवश्य देख के जाना। आयुष्मान महात्मा गांधी राजस्थान स्वास्थ्य बीमा योजना राजस्थान में किस तिथि को लागू किया गया, तो आपको याद रखना है सितंबर 2019 करके आ जाना। वैसे फ्रेंड्स सितंबर 2019 से इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। कहीं पे 15 सितंबर लिखा हुआ फ्रेंड्स बुक्स के अकॉर्डिंग आपको याद रखना 1 सितंबर यहाँ पे क्वेश्चन बनेगा, तो या तो हालांकि फ्रेंड्स आपको इतना ही लिखा हुआ मिलेगा सितंबर 2019। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, एफपीएस का पूरा नाम बताइए मेरे फ्रेंड्स। एफपीएस का पूरा नाम क्या होता है, फेयर प्राइस शॉप होता है। क्या होता है, फेयर प्राइस शॉप होता है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, ईपीडीएस के संदर्भ में एमएसपी का पूरा नाम बताइए। ईपीडीएस के संदर्भ में एमएसपी का पूरा नाम तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस होता है। क्या होता है, minimum support price, option A पे लिखा हुआ, ये इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, राजस्थान जन आधार योजना के संदर्भ में डीबीटी का पूरा नाम बताइए। राजस्थान जन आधार योजना के संदर्भ में डीबीटी का पूरा नाम तो सभी को आना चाहिए, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर होता है। Direct benefit transfer option C पे लिखा हुआ, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा राजस्थान संपर्क का चरण नहीं है? राजस्थान संपर्क का चरण कौन सा नहीं है? तो देखो रजिस्ट्रेशन होता है, मॉडरेशन होता है, एलोकेशन होता है, लेकिन स्क्रूटिनाइजेशन तो कोई यहाँ पे चरण नहीं होता है, तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे वाला क्वेश्चन, सभी सरकारी विभागों और संगठनों द्वारा शेयर किया गया राजस्थान के लिए एक जीआईएस प्रणाली का व्यवसाय है, व्यवस्था है, व्यवस्था है फ्रेंड। जीआईएस प्रणाली कौन सा हो जाएगा? जिसके द्वारा किसी भौगोलिक क्षेत्र को खोजा जा सकता है। वैसे गूगल मैप तो होता ही है, लेकिन गूगल मैप की तरह राजस्थान सरकार ने राजधरा नाम से एक ऐप लॉन्च किया हुआ है। देखिए सभी ग्राम पंचायत स्तर तक फैला हुआ एक नेटवर्क कौन सा हो जाएगा? राजनेट हो जाएगा। राजमेघ एक क्लाउड बेस्ड स्टोरेज समाधान कह सकते हैं, ये भी आप याद रखेंगे। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, मेघ राजमेघ के संदर्भ में सास का पूरा नाम बताइए। अगर सास का पूछे तो, तो सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस, और पास का पूछे तो आप बोलेंगे प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस। आगे वाला क्वेश्चन, ई मित्रा किस प्रकार का ई गवर्नेंस है? फ्रेंड्स ई मित्रा किस प्रकार का ई गवर्नेंस है तो आप बोलेंगे ई मित्रा तो क्या हो जाएगा? जी टू सी हो जाएगा, गवर्नमेंट टू सिटीजन के लिए उपयोग में आता है, तो जी टू सी करके आ जाएंगे। ऑप्शन सी के अंदर लिखा हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, क्लाउड स्टोरेज प्लेटफॉर्म के उदाहरण है, तो आप ये अवश्य याद रख के जाना। मोस्ट है, गूगल ड्राइव होता है, माइक्रोसॉफ्ट वन ड्राइव होता है, ड्रॉप बॉक्स भी होता है, तो यहाँ पे भी उपरोक्त सभी हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन, राजस्थान सरकार द्वारा लॉन्च किया गया क्लाउड बेस्ड समाधान कौन सा अभी बोला था, तो राजस्थान सरकार द्वारा एक फ्रेंड्स क्लाउड बेस्ड समाधान कौन सा हो जाएगा? राज ई वॉल्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? राज ई वॉल्ट एक क्लाउड बेस्ड समाधान कह सकते हैं। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, ऑनलाइन शॉपिंग किस प्रकार के लेन देन का उदाहरण है? ऑनलाइन शॉपिंग आप जो भी करते हो किस प्रकार के लेन देन का उदाहरण, तो बी टू सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? B to C, business to consumer हो जाएगा। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, मॉक का पूरा नाम बताइए, एम डबल ओ सी का पूरा नाम बताइए, तो आपको ऑलरेडी आता होगा। I hope ये मैं दावा करता हूँ कि ये क्वेश्चन काफी ईजी है। मैसिव ऑनलाइन ओपन कोर्सेज हो जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर। देखिए फ्रेंड्स, मैं इस क्लास के अंदर आपके समक्ष इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ। आप सभी स्टूडेंट इन क्वेश्चन को ज़्यादा ध्यान दीजिए, मैं कमेंट की ओर ज़्यादा ध्यान न देके फ्रेंड्स आपके सामने ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का पिटारा पेश कर रहा हूँ। मैं पुनः बोलना चाहता हूँ कि आप एग्जाम हॉल पे टाइम पे पहुँचे। आपके सामने फ्रेंड्स बारह से एक का तो क्या है, बारह से एक तक एक का तो फ्रेंड्स वो एग्जाम के अंदर पेपर का टाइम दिया हुआ, आप एग्जाम सेंटर पर कम से कम मेरे फ्रेंड्स ग्यारह बजे तक पहुँचने की कोशिश करें, क्योंकि साढ़े ग्यारह के बाद में आपको प्रवेश नहीं दिया जाएगा। कुछ बेचने और खरीदने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली वेबसाइट को आप क्या बोलेंगे? ई कॉमर्स वेबसाइट कहलाते हैं। क्या बोलेंगे? E commerce website, option C correct answer हो जाएगा। आगे वाला क्वेश्चन, किस नेटवर्किंग साइट्स को माइक्रो ब्लॉगिंग के नाम से जाना जाता है? माइक्रो ब्लॉगिंग के नाम से किसे जाना जाता है? तो आप सभी स्टूडेंट को याद रखना है, माइक्रो ब्लॉगिंग के नाम से तो ट्विटर को जाना जाता है। ये क्वेश्चन आप अंडरलाइन कर दीजिए, एग्जाम में अब की बार पूरी तरह से बन सकता है।
आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, राजस्थान सरकार द्वारा चलित ई कॉमर्स वेबसाइट का उदाहरण कौन सा है? राजस्थान सरकार द्वारा चलित ई कॉमर्स वेबसाइट का उदाहरण, तो राजस्थान सरकार द्वारा चलित ई कॉमर्स वेबसाइट का उदाहरण तो राज ई बाजार हो जाएगा, ये भी आपको याद रखना है। राज ई ज्ञान तो क्या हो जाएगा, ई लर्निंग प्लेटफॉर्म के अंदर आता है। आगे वाला क्वेश्चन, AEPS का पूरा नाम बताइए मेरे फ्रेंड्स। AEPS का पूरा नाम क्या होता है? तो आपको याद रखना है AEPS का पूरा नाम क्या हो जाएगा, Aadhaar enabled payment system. Aadhaar enabled payment system, option A correct answer इसका हो जाता है। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन, रुपे डेबिट कार्ड क्या है? सभी को आना चाहिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। रुपे डेबिट कार्ड किसका उदाहरण है? तो रुपे डेबिट कार्ड होता है। रुपे डेबिट कार्ड किसका उदाहरण है? आप सभी को याद रखना है। रुपे डेबिट कार्ड एक देखिए घरेलू कार्ड डेबिट कार्ड कह सकते हैं, भारत के राष्ट्रीय भुगतान निगम द्वारा प्रस्तुत किया गया, ये भी यहाँ पे हो जाएगा। सभी एटीएम और पोस्ट मशीनों पर स्वीकृत, ये भी कह सकते हैं। तो इसका राइट आंसर उपरोक्त सभी हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, निम्न में से कौन सा मोबाइल वॉलेट का उदाहरण है? तो देखिए एसबीआई बड़ी होता है, भीम होता है, पेटीएम होता है, लेकिन यहाँ पे नहीं है पूछा गया है ना, क्या पूछा गया नहीं है पूछा तो क्रेडिट कार्ड नहीं होगा। कौन सा नहीं होगा? क्रेडिट कार्ड। ये तो एक प्लास्टिक के छोटे से फ्रेंड्स पेमेंट भुगतान के लिए कार्ड के प्रकार होते हैं, लेकिन ये एक मोबाइल वॉलेट के अंदर नहीं आता है। क्वेश्चन नंबर 101 यानी एसबीआई बड़ी क्या है? आप सभी को याद रखना है एसबीआई बड़ी क्या है, तो आपको याद रखना है एसबीआई बड़ी किसका उदाहरण, तो एक मोबाइल वॉलेट एप्लीकेशन अभी बोल दिया, ठीक है जी हाँ मेरे फ्रेंड्स। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, यूपीआई में पुश टेक्नोलॉजी, यूपीआई में पुश टेक्नोलॉजी का उपयोग किसके लिए या कब किया जाता है? तो आपको याद रखना यूपीआई में पुश टेक्नोलॉजी का उपयोग पेमेंट भेजने के लिए किया जाता है, पैसा भेजने के लिए किया जाता है। तो फ्रेंड्स ये हम आपके लिए लेके आए थे महत्वपूर्ण 35 क्वेश्चन, महत्वपूर्ण 35 क्वेश्चन। आई होप आप सभी को ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर फ्रेंड्स आपने इस वीडियो को पसंद किया है तो इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब अवश्य करें। एक फ्रेंड्स ये क्वेश्चन मिस एंड से फ्रेंड्स वापस लेट से आ गया है, तो एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है जिसका इस्तेमाल खुदरा स्थानों पर का, आ, कार्ड भुगतान प्रक्रिया में किया जाता है। तो ऐसा बन जाए तो आप क्या करके आ जाना, पीओएस यानी पॉइंट ऑफ सेल, क्या हो जाएगा, पॉइंट ऑफ सेल, यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा। पॉइंट ऑफ सेल पीओएस का पूरा नाम होता है। तो फ्रेंड्स ये हम आपके लिए लेके आए थे इंपॉर्टेंट कितने महत्वपूर्ण फ्रेंड्स कह सकते हैं, महत्वपूर्ण 102 से 103 क्वेश्चन का पिटारा। हालांकि फ्रेंड्स आप सभी को याद रखना, हमने एक महामैराथन क्लास तो फ्रेंड्स कल इवनिंग टाइम में ले ली थी, उसके अंदर फ्रेंड्स हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का पिटारा पेश किया था, उसमें कुछ क्वेश्चन बाकी रहे थे। तो फ्रेंड्स अभी फ्रेंड्स क्या हुआ, इन दोनों महामैराथन के अंदर मैंने क्या किया, कम से कम फ्रेंड्स 200 क्वेश्चन तक जो कवर करवाने की कोशिश की है। इन 200 क्वेश्चन में से फ्रेंड्स आपके एग्जाम में क्वेश्चन बाहर आने वाला नहीं है। अगर आपने एक वीडियो और ये एक शाम वाला वीडियो देखा होगा तो मैं निश्चित दावा करता हूँ कि आप दो वीडियो को पढ़ के भी आप 80 या पिचासी से ऊपर फ्रेंड्स परसेंटेज श्योर बना सकते हैं, ये मैं दावा करता हूँ। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब अवश्य करें। फ्रेंड्स आप इस चैनल के माध्यम से आंसर की, सटीक आंसर की फ्रेंड्स देखने के लिए इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स आप सभी को फ्रेंड्स एक मैं बात बताना चाहता हूँ कि आप एग्जाम हॉल पे टाइम पे पहुँचे, सभी स्टूडेंट अपने आ, अपने आप पे विश्वास रखें। फ्रेंड्स आपने अगर इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से तैयारी की है तो फ्रेंड्स फेल होने का डर तो आप बाहर निकाल दीजिए। अब तो फ्रेंड्स आप मन में एक जुनून लेके जाइए कि मैं 90% से क्रॉस करूंगा, ये श्योर सी फ्रेंड्स बात है, क्रॉस करेंगे। पेपर का लेवल फ्रेंड्स कैसा भी होगा तो फ्रेंड्स 90 से फ्रेंड्स कम, 90 से ऊपर तो फ्रेंड्स ऐसा तो है नहीं कि 90 से पूरी पूरी तरह से फ्रेंड्स बाहर आ जाएगा, यानी आप 90% तो फ्रेंड्स बना ही सकते हैं अगर पेपर टफ भी आ जाए तो। तो फ्रेंड्स बहुत मेहनत से हमने आपके लिए क्लास बनाई थी, एक बार इस क्लास को फ्रेंड्स लाइक कीजिए और इसी लाइक जुनून और जोश के साथ में आप फ्रेंड्स अपने एग्जाम सेंटर पे जाएंगे। संध्या कंप्यूटर सेंटर आपके लिए दिन रात फ्रेंड्स मेहनत की है और फ्रेंड्स आपके लिए एक अच्छे संकेत के रूप में कह रहा है कि आपका एग्जाम निश्चित फ्रेंड्स अच्छा होगा। निश्चित फ्रेंड्स आप निश्चिंत रहिए, आपके लिए फ्रेंड्स सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने करवा दिए हैं, तो इससे बाद फ्रेंड्स आपके सामने कोई क्वेश्चन अलग से आने वाला है नहीं। अगर फ्रेंड्स कोई क्वेश्चन ऐसा आता है तो उसका बोनस अंक दिया जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स वो क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस माना जाएगा, क्योंकि इस पूरी तरह से सिलेबस का निचोड़ तो फ्रेंड्स हमने रख दिया है। अभी फ्रेंड्स आपको याद रखना सभी स्टूडेंट, जी हाँ मेरे फ्रेंड्स काफ़ी सारे स्टूडेंट का स्कोर इसमें काफ़ी अच्छा रहा है। फ्रेंड्स आप अभी आप सभी स्टूडेंट को मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि आप एग्जाम सेंटर पे मैं बार बार बोल रहा हूँ कि अपने साथ में एक तो ओरिजिनल आईडी लेके जाना है। जैसे आईडी में आधार कार्ड हो सकता है, वोटर आईडी हो सकती है, ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, यानी उसमें आपका नाम प्रवेश पत्र के ऊपर जो लिखा हुआ है ना वो एकदम सही होना चाहिए, उस आईडी से मिलान करना चाहिए। अब जेरोक्स नहीं चलेगी, जेरोक्स मेरे फ्रेंड्स नहीं चलेगी, उसके लिए आपको ओरिजिनल आईडी प्रूफ लेके जाना पड़ेगा। और अपने प्रवेश पत्र के साथ में आप अगर आईडी आपकी मैच नहीं हो रही है तो आप 10वीं की मार्कशीट भी लेके जा सकते हैं, वो भी फ्रेंड्स एक स्टूडेंट के लिए एक डॉक्यूमेंट के रूप में काम करता है, तो आप उसके फ्रेंड्स आधार पे भी वेरीफाई करवा सकते हैं कि आपको एग्जाम सेंटर में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो फ्रेंड्स आप एग्जाम के लिए फ्रेंड्स महत्वपूर्ण 35 क्वेश्चन आपके सामने आएंगे, वहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो फ्रेंड्स हमने ऑलरेडी बताया इससे बाहर आने वाले हैं नहीं। तो फ्रेंड्स आप तैयारी कीजिए जुनून के साथ में। इस वीडियो को अगर आपने देखा है तो आप नीचे फ्रेंड्स आप एग्जाम देने जाइए, बहुत अच्छे परसेंटेज बनेंगे, बहुत अच्छा फ्रेंड्स पेपर आएगा, कोई दिक्कत नहीं करनी आपको। तो फ्रेंड्स 35 में से 14 क्वेश्चन तो राइट करने ही पड़ते हैं, कोई माइनस मार्किंग होती नहीं है, इसलिए सभी क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट करना आना, अटेम्प्ट करके आना। और एक घंटे का टाइम होता है, एक घंटे में फ्रेंड्स आराम से आप रोल नंबर को सही ढंग से भरे। और बाकी फ्रेंड्स हमारी ओर से आपको बहुत बहुत फ्रेंड्स बेस्ट ऑफ लक, आप एग्जाम में फ्रेंड्स निश्चित ही अच्छे मार्क्स के साथ में उत्तीर्ण होंगे। तो फ्रेंड्स सभी स्टूडेंट जो बाद में जुड़े उनको भी good morning, best of luck. सभी स्टूडेंट अपने एग्जाम सेंटर पे जाएंगे इसी दावे के साथ में संध्या कंप्यूटर एक नई वीडियो के साथ में मिलेगा बहुत जल्द आपके एग्जाम के बाद में। तो फ्रेंड्स मिला आपको फ्रेंड्स अगर अच्छा स्कोर आप इस वीडियो के माध्यम से कर रहे हैं तो आपका निश्चित ही एग्जाम में भी अच्छा स्कोर ही होगा। तो फ्रेंड्स सभी स्टूडेंट को बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत।